नमस्कार दोस्तों, मैं अपके अपने ही चैनल में सवागत करती हूँ। तो आज पुर्णीमा का दिन बहुत ही खास दिन है, और पुर्णीमा के दिन भगवान सत्ये नारायं भगवान की पूजा करने की दोरान कई मही लाएं, ओ कई पुरुष, चत्या नाराद भगवान, यानि पूर्णिमा का व्रत करते हैं खास दोर पे अमावस्या और पूर्णिमा के व्रत का खास महत वो माना गया है क्योंकि यह 15 महीने में दो बार पूर्णिमा और दो बार यी अमावस्या आती है तो इस हिसाब से जो लोग पूरिमा का व्रत करते हैं उन लोगों के मन में ये सवाल जरूर आता है कि हमें पूरिमा के व्रत में नमक का सिवन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो जो लोग व्रत में एक समय भूजन करते हैं वर व्रत में नमक का प्रियोग कर सकते हैं लेकिन जो लोग उपवास करते हैं उनको नमक का सिवन नहीं करना चाहिए और काफी महिलाएं ऐसे भी प्रेशन करती हैं कि मुझे काफी कमेंट आते हैं कि हमारा बीपी लोग होता है तो हम क्या सेंदा नमक का प्रियोग कर सकते हैं तो जहां स्वास की बात आती है तो स्वास के दोरान आपको सेंदा नमक का प्रियोग आप उस दोरान कर सकते हैं लेकिन अगर वरत करते हैं पूने शद्दा और विश्वास के साथ वरत करते हैं तो इस दोरान आपको नमक का सि सिवन करने से आप में तामस बेत्पन हो सकता है और उतेजयां भी बढ़ सकती है को उतेजह भावना बढ़ सकती है तो इसलिए अगर आप पूरिय मागा ब्रद करते हैं तो ब्रद के दोरागा है नमक बिलकुल भी नहीं करे। कई महीला कर के पूरू जो जो भी ब्रत करते हैं, तो ब्रत के दोरान, आप ब्रत में खाई जाने वाली चीजों का सेवन करें, और जो लोग उपास करते हैं, तो उपास में खाई जाने वाली चीजों का सेवन करें, लेकिन नमक का सेवन बिल्कुल भी ना करें, उपास करते हैं, तो और एक समय भूजन करते है कर सकते हैं जिससे की सपेद नमक कहते हैं और में नहीं करें अच्छी लगी हो तो उडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें एसी आजानकरी के लिए मेरे साथ बने रही है आरे किश्टा